भारतीय जनता पार्टी की पूर्व प्रवक्ता नूपुर शर्मा को धमकी देने के मामले में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने शुक्रवार को एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी की पहचान नवाब सतपाल तंवर के रूप में हुई। वह गुरुग्राम के खांडसा का रहने वाला है। गौरतलब है कि पिछले महीने की आखिरी हफ्ते में एक टीवी न्यूज चैनल में बहस के दौरान बीजेपी की तत्कालीन राष्ट्रीय प्रवक्ता नूपुर शर्मा ने कथित तौर पर पैगंबर मोहम्मद पर आपत्तिजनक बयान दिया था। इसके बाद नूपुर शर्मा को लगातार कट्टरपंथी संगठनों से जान से मारने और रेप करने की धमकियां दी जा रही थी। दिल्ली पुलिस ने भी नूपुर शर्मा की शिकायत के आधार पर इस संबंध में मामला दर्ज किया था। अब इस मामले में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने एक आरोपी नवाब सतपाल तंवर को गुरुग्राम से गिरफ्तार किया है। साइबर सेल के एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने कहा कि हमने वीडियो का संज्ञान लिया है। इस वीडियो में भीम आर्मी प्रमुख नवाब सतपाल तंवर बीजेपी की पूर्व प्रवक्ता नूपुर शर्मा पर नफरत और आपत्तिजनक टिप्पणी फैलाने की कोशिश कर रहा है। हमने तंवर को गुड़गांव से गिरफ्तार किया है। तंवर पर आईपीसी की धारा 506 यानी आपराधिक धमकी, 509 यानी एक महिला का अपमान करना और एक सौ तिरपन विभिन्न समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देना के तहत मामला दर्ज किया है। बता दें कि इस वीडियो में तंवर ने नूपुर शर्मा की जीभ काटने वाले को एक करोड़ रुपए देने का ऐलान किया था।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.